हेलो एवरीबॉडी, मैं अनिशा पांडे आपकी सबसे पसंदीदा food site StreetFood.cafe से। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ दिल्ली की एक ऐसी दुकान जो आपके मुंह का स्वाद बदल देगी। जी हाँ, आज आपको हम बताने जा रहे हैं Chaat Chowk के बारे में। Chaat Chowk DLF Galleria market गुरगांव में है। इनकी दुकान छोटी है पर साफ सफाई के मामले में काफ़ी अच्छी है, जो कि और चाटों की दुकानों पर देखने को नहीं मिलती है। इनकी दुकान पर बैठने की कोई खास व्यवस्था नहीं है और दुकान के पास चूँकि जगह कम है और ये मेन रोड पे है, इसलिए आपको आपकी, आपकी गाड़ी संभाल कर पार्क करनी होगी। इनकी दुकान सुबह 11 बजे से शाम 9:30 बजे तक खुली रहती है। Chaat Chowk की USP है साफ सफाई और olive oil से बनने वाले चाट, जो कि आपको बहुत कम जगहों पर मिलते हैं। इनके मेन्यू में आपको आलू चाट, आलू टिक्की, आलू चाट दही वाले, आलू टिक्की छोले के साथ, बनारसी आलू टिक्की चाट, ब्रेड टिक्की, ब्रेड पकौड़ा olive oil में बनाए जाते हैं। Chaat Chowk के pao - भाजी, पानी – पुरी, छोले भटूरे, भेल पुरी, पापड़ी चाट, गुलाब जामुन आदि भी बहुत मशहूर हैं। olive oil में बनने वाले ये चाट धीमी आंच में पकाए जाते हैं, जिससे चाट करारी हो जाती है। यहाँ पर चाट खाने वालों को Chaat Chowk की साफ सफाई और चाट का स्वाद दोनों बहुत पसंद आता है। Chaat Chowk के समोसे भी इतने स्वादिष्ट हैं कि ये एक, इनके एक समोसे का मूल्य है पच्चीस रुपये, पर इतने स्वादिष्ट होते हैं कि आपको पैसे खर्च करने पे ज़रा भी दुख नहीं होगा। यदि आप तीखा पसंद करते हैं तो Chaat Chowk के बहुत तीखे गोलगप्पे आपके मुंह का स्वाद बदल देंगे। Chaat Chowk के पुचकास भी बहुत मशहूर हैं। ये पुचकास में ठंडी दही डालते हैं। Chaat Chowk की एक खासियत ये भी है कि ये एक ही जगह पर तीखा, मीठा और चटपटा मिलता है। Chaat Chowk आली-, olive oil में बने आलू चाट, आलू टिक्की, आलू चाट दही वाले, आलू टिक्की छोले के साथ, बनारसी आलू टिक्की चाट, ब्रेड टिक्की, ब्रेड पकौड़ा आदि आपको एक ही स्थान पर मिल जाता है। तो देर किस बात की, आज ही जाइए Chaat Chowk, अ, Chaat Chowk पे और टेस्ट करिए olive oil से बने हुए कई वैरायटी के चाट का। फिर मिलेंगे नए शहर में नई स्ट्रीट फूड के साथ। आपकी होस्ट StreetFood.cafe से निशा पांडे।